P D dot D capital में आएगा Dataframe, और उसके अंदर किसका Dataframe बनाना है अपने को, जो ऊपर हमने डेटा पास किया है। हेलो दोस्तों, welcome to channel DIY tech by Ravi. दोस्तों आज की वीडियो में हम समझने वाले हैं Dataframe के बारे में। So what is a data frame? So दोस्तों data frame is simple. Data frame is a two dimensional data structure. Two dimensional किसे कहते हैं? जैसे हमारा डेटाबेस के अंदर रो एंड कॉलम्स के फॉर्म में डेटा स्टोर होता है, in the same way data frame भी डेटा को स्टोर करता है। Dataframe के अंदर जैसे टेबल के अंदर डेटा हर कॉलम का डिफरेंट होता है, वैसे ही Dataframe में भी हो सकता है। और एक बार अगर हम Dataframe इसमें रेडी कर लेते हैं, उसके बाद हम इसमें अरिथमेटिक ऑपरेशंस, मल्टीपल टाइप के ऑपरेशंस भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं एक सिंपल Dataframe कैसे बनाते हैं। तो Dataframe को यूज़ करने के लिए सबसे पहले मैं मुझे लाइब्रेरी इंपोर्ट करनी पड़ेगी। Import pandas as P D, P D मैं नाम दे देता हूँ, आप कुछ भी दे दे सकते हैं। और उसके बाद एक मैं छोटा सा डेटा बना लेता हूँ, data equal to braces curly braces, उसके बाद कोई एक आईडी दे देता हूँ डबल कोट्स में, हेडर का नाम दे देता हूँ आईडी, और यहाँ पर मैं सिंगल ब्रेसेस लगाऊंगा one comma two three four five, पाँच मैंने इसमें वैल्यूज़ दे दी हैं। अब सेम वैल्यूज़ आपकी सेकंड वाले डेटा में भी होनी चाहिए। आईडी के बाद मैं मार्क्स दे देता हूँ यहाँ पे, कॉलन और फिर से सिंगल ब्रेसेस, मार्क्स मैंने दे दिए twenty, fifty, ten, forty comma zero. ये एक हमारा डेटा बन गया है। डेटा इस स्ट्रक्चर में है। तो इसमें दो तरीके का डेटा है, रो एंड कॉलम्स में। रो में क्या डेटा आएगा, ये जो वैल्यूज़ आ रही हैं, और कॉलम्स में क्या आएगा, ये जो हेडर्स आ रहे हैं। तो चलिए इसको कन्वर्ट करते हैं Dataframe के अंदर। तो कन्वर्ट किस तरीके से कर सकते हैं, कोई भी आप वेरिएबल ले लीजिए, यहाँ मैंने df ले लिया है, equal to P D dot D capital में आएगा Dataframe, और उसके अंदर किसका Dataframe बनाना है अपने को, जो ऊपर हमने डेटा पास किया है। डेटा पास कर दिया हमने। अब हम एक बार df को प्रिंट करके देख सकते हैं, प्रिंट df। तो चलिए मैं कोड को रन करता हूँ। रन, आ, कुछ सिंटेक्स एरर है इसमें, एक्चुअल में यहाँ कोमा लगेगा जब मल्टीपल डेटा है आपके डेटा में। तो रन करता हूँ मैं, तो ये फाइनल आउटपुट आ गया। तो आईडी, मार्क्स और ये जो स्टार्टिंग में नंबर आ रहा है, दिस इज इंडेक्स नंबर, ये ऑटोमेटिकली जनरेट होता है Dataframe के अंदर, क्योंकि जब भी ये डेटा को स्टोर करता है तो इंडेक्स लेवल पे स्टोर करता है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में पांडा Dataframe के अंदर ही कुछ और ऑपरेशंस, फंक्शन वगैरह के साथ। तो इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू दोस्तों।